मेरी पूरी फैमिली है ये चार उल्लू दे पट्टे जो लंदन जाना चाहते हैं। उनमें एक लड़की है मन्नू। हमारा जो पहला बच्चा होगा ना उसका नाम मैं आप पे रखूंगा। आप अपना नाम बताओ बस, मेरी तरफ से नाम डन है।
वांगीपुरप्पू वेंकट कुप्पू।
कोई बात नहीं सर, आप लिख के दे दो।
सुपरस्टार Shaharukh khan की फिल्म dunki जो कि आज इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने 10 दिन पूरे कर रही है, लेकिन इस 10 दिनों में dunki ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर और दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर कितने करोड़ की कमाई कर ली है ये हम जानने वाले हैं। तो dunki एक सोशल कॉमेडी ड्रामा फिल्म है और इस फिल्म का डायरेक्शन इंडियन सिनेमा को कई सारी क्लासिक फिल्में दे चुके राजकुमार हिरानी सर ने किया है। जी हाँ, आप सभी को बताते चले कि राजकुमार हिरानी सर ने इससे पहले थ्री इडियट्स, पीके, लगे रहो मुन्ना भाई, मुन्ना भाई एमबीबीएस और संजू जैसी पांच ब्लॉकबस्टर फिल्में दे चुके हैं। उनके ही डायरेक्शन में बनने वाली ये भी एक सोशल कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जिसके लीड में आपको Shaharukh khan, तापसी पन्नू और विकी कौशल नजर आए हैं। लगभग 100 करोड़ रुपए के बजट में बनने वाली इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से मिक्स टू पॉजिटिव रिस्पांस मिलता हुआ नजर आया। वहीं क्रिटिक्स ने भी इस फिल्म को मिक्स रेटिंग दी। यही वजह है कि इस फिल्म को ऑल इंडिया में लगभग साढ़े चार हजार स्क्रीन दी गई थी और दुनिया भर में ये फिल्म लगभग छह हजार स्क्रीन पर रिलीज की गई। इन छह हजार स्क्रीन पर इस फिल्म ने भी अपने पहले दिन अट्ठावन करोड़ सत्तर लाख रुपए की ओपनिंग ली, जो कि एक तरह से Shaharukh khan की इस साल तीसरी बेस्ट ओपनिंग है। हालांकि उससे पहले की फिल्में यानी कि पठान और जवान ने सौ करोड़ से ज़्यादा की कमाई की थी। लेकिन अगर बात की जाए यहाँ पर फिल्म dunki के बॉक्स ऑफिस की, तो अपने पहले दिन इस फिल्म ने उनतीस करोड़ बीस लाख रुपए all India net box office पर कमाए। दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन के साथ ही ये फिल्म पचहत्तर करोड़ रुपए कमा चुकी थी, जबकि इस फिल्म का क्लैश सलार जैसी बड़ी फिल्म से भी हुआ था। लेकिन Shaharukh khan का स्टारडम है कि उनकी इस फिल्म ने चार दिनों में ही एक सौ पाँच करोड़ रुपए की कमाई करके सभी हेटर्स की बोलती बंद कर दी थी। अपने बजट की रिकवरी चार ही दिनों में कर ली थी। लेकिन अगर बात की जाए इस फिल्म के अभी तक के टोटल की, तो बताते चले आपको कि dunki को ऑडियंस की तरफ से ठीक-ठाक रिस्पांस मिलता हुआ नजर आया। इस फिल्म ने वीकेंड्स को भी काफी स्ट्रांग होल्ड किया और इस फिल्म के जहां अपने छह दिनों की collection Indian net box office पर डेढ़ सौ करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर चुके थे, वहीं अपने सातवें दिन दस करोड़ पचास लाख रुपए और अपने आठवें दिन आठ करोड़ इक्कीस लाख रुपए की कमाई के साथ इस फिल्म ने 160 करोड़ रुपए इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर कमा लिए और दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर 323 करोड़ रुपए कमाने में कामयाब रही। लेकिन अगर बात करें यहाँ पर इस फिल्म के अपने दूसरे वीक के कलेक्शन की, इस हफ्ते भी इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से ठीक-ठाक रिस्पांस मिलता हुआ नजर आ रहा है। इस फिल्म के पास इस हफ्ते लगभग 3200 से 3300 स्क्रीन है। इस 3300 स्क्रीन पर इस फिल्म ने कल अपने नब्बे दिन 9 करोड़ रुपए के आंकड़े को टच किया। वहीं अगर बात की जाए इस फिल्म के आज 10वें दिन की, तो बताते चले आपको कि आज की भी एडवांस बुकिंग इस फिल्म की 2 करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर चुकी है और इस 2 करोड़ के साथ ही ये film Indian net box office पर एक बार फिर से डबल डिजिट के आंकड़े को टच करती हुई नजर आ रही है। जी हां, आप सभी को बताते चले कि इस फिल्म ने लगभग 80 से ज़्यादा शोज आज दिल्ली में ही हाउसफुल है और मुंबई, हैदराबाद इन सभी सिटीज़ को मिलाकर इस फिल्म के टोटल 350 से ज़्यादा शोज आज भी हाउसफुल है। ये फिल्म आज मॉर्निंग शो से 25 से 28% की ऑक्यूपेंसी लेकर ओपन हुई है। आफ्टरनून और इवनिंग की ऑक्यूपेंसी मिला लीजिए तो ये फिल्म एक बार फिर से डबल डिजिट के आंकड़े को पार करते हुए लगभग 11 करोड़ रुपए कमाई इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर करने वाली है। इस 11 करोड़ के साथ ही इस फिल्म का टोटल कलेक्शन 180 करोड़ का हो चुका होगा। World wide box office collection की बात की जाए तो वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर ये फिल्म 9 दिनों में 338 करोड़ रुपए कमा चुकी थी। आज के कलेक्शन के साथ ही ये फिल्म 350 करोड़ रुपए के क्लब में शामिल हो रही है और बॉक्स ऑफिस पर ये फिल्म हिट साबित हो रही है। वैसे आपको dunki फिल्म कैसी लगी, हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी फिल्मों से रिलेटेड ऐसे अपडेट पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।